कहा जाता है कि कानून के हाथ बहुत लंबे होती है और कानून जो है अपराधी को जमीन से गड़ेवे आदमी को भी खोश सकती है लेकिन यहाँ पर बिल्कुल उल्टा दिखाई दे रहा है आप देख सकते हैं यह पीडित परिवार है यह वो पीडित परिवार है जो एक महिन से डर के साए में जी रहा है जिसे ना तो कहीं रोजगार है नहीं जिसके पास और जो एक-एक पैसे के लिए आज समाज में महताज है और पता दे यह वही जगह है बरिसलाल चौक सुखेत पंचायत का यह चौक 10 मई को उस समय प्रकाश में आया जब रात को यहाँ पर चार हत्याई हुई जिसमें दो वयस्क यानि कि दो महिलाए और दो मासूम बच्चों का गला काटके यहाँ पर हत्या की गई और इतनी विवित्सना से वो हत्या हुई कि जिसने भी उस घटना को सुना उसके उसका सर चक्रा गया और इसके बाद जो मुख्या रोपी पवन महतो जो कि अवाम गाओं के बताए जा रहे है इस घर के दामाद थे जो इस घर में रह रहे थे और इस घर में उन्होंने अपनी पत्नी अपनी सास और दो बच्चों को बुरी तरह जो है वो हत्या की गटना के एक महिना बीच चुका है एक महिना बीच जाने के बाद भी आज भ परान जो क्रिया करम हुआ है उनके लिए भी समाजिक लोगों ने इनकी साहिता की है इनके पास उतने पैसे भी नहीं थे कि अपने लोगों का अपने परिजनों का क्रिया करम कर सके आज ये आश्रित है लगातार करजे के तले दबे हुए है और सरकार से मुआबजे की मांग क करते हैं लेकिन मुआबजा भी इन तक अभी तक नहीं पोचा है साथी साथ आरोपी भी अभी तक नहीं पकड में आया है देख सकते हैं यह मासूम बच्चे किस तरह से जो है डर के साहि से जी रहे क्या ना मुआ बबु अपना आप उस्चा में थे वहां पर क्या देखें मारा ना तो देख सकते हैं मासूम बच्चा सारी गवाई दे रहे हैं यहां बहुत सारे देख सकते हैं यह सभी पिडिता परिवार है जो आज डर के साहे में जी रही है हम इन से बात करने के कोशिस करेंगे क्या नाम हूँ आप ना संतोज जी अभी तक एक महिना बीत गया ह है इसली बार भी हमने आपसे बात कि तो आपने बोला था काफी डर के साहे से हम जी तक को भी हटा लिया गया है कैसे आप लोग रात को सोते और कितना समाजिक कुछ लोग भी मौजूद है क्या नाम हुआ अपना परमोज जिस तरह कि घटना हुई है क्या लगता है कि अनुमान लगाए जा सकता है कि पुलिस परसासन ठीक से काम कर रही है पुलिस परसासन क्या काम करेगा पुलिस परसासन से तो दिख रहाए आपके सामने दिख रहा है ना एक मेना हो गया है दो बोल रहा था दो रोज में हम मिट्टी से खोद लेंगे यही पैसा बला पाटी रहता उपर से फोन कर बाता नितीश कुमार से फोन कराता किसी विधायक से फोन कराता तुरंत एक्टीव होता यह लोग तो बेचरा समझदूर आदमी है इनका भी हमको भरोस आया केस चल रह चल रहा है पैसे नियों पर खतम हो जाग पुलिस भी हाथ पर हाथ रखे बैठ जाएगा इन लोग पर पैसा भी नहीं है मान के चलो कुछ करने के लिए एक महना हो गया यह कांड का अभी तक हमको यह आचर लग रहा तो आदमी से क्यूं नहीं मिला है अभी तक मिलने रहा ह करें अब तक एक मेना हो गया नहीं आदमी आके पुछे हाल समचार कुछ आता है डेस्पी साब आया बड़ी भासन मारने से अरेश्ट नहीं हो जाएगा आप काम कीजिएगा हम लोग जाते हैं थाना पर तो बोलता है आप सुराक दीजिए हम क्यों देंगे भाई सुराक हमार आप से बोलता है रिष्टेदार है जब हम आपको सुराक देंगे तो आपके जगा हम एंस्पेक्टर नहीं बन जाएंगे हम आदमी थोड़ी रहते हम एक ही बार कहते हैं हम उसमें भी बोले हमको जरूरत परा इन लोग से देख रहें नहीं समलेगा तो हम लास्ट मेनी ती कीज नहीं हुआ एरेष्ट के साथ यह लोग जो कन्यादान किया था इन लोग पर अभी आठ से दसला कर जाए का एरेष्ट के साथ उसका लर्के का जितना संपती हो बेचके इन लोग का मौपजा भी दिया जाए दोनों काम हुआ जाए मैं सरकार से यही प्रातना करता हूं से जल से जल एरेष्ट हुआ और उनका जो भी है मैं कहा रहा हूं उनका हिस्से का जो भी जैदाद हो इन लोग को बेचके इन लोग को मौपजा दिया जाए सरकार से मैं यही अलोग करता हूं हाला कि मैं इसे राजनितिक मोड दे रहा हूं लेकिन कही ना कहीं कहा जाता था मोधी है तो संभव है लेकिन आज इस बीजेपी के राज में एक अपराधी एक महिने से परार है और मुख्य अभ्यूक्त की अभी तक गिरफ्तारी नहीं हो पाई है क्या कहना चाहेंगे आप अब उसके बाद यहां के पर्शासन उस खटना को जैसे की एक आम घटना हुई और आख बुन करके सो गई अभी एक लरका बोल रहे हैं कि उस दिन जब यह जनाकरोश उस दिन जो था उसको सांथ करने के लिए यहां के पर्शासनों ने इन लोगों को अस्वस्त किया कि मैं दो दिन में उस मुक अभ्यूक को गिरफ्तार करूंगा आज एक महिना हो गया आज ही के दिन यहां के ठाया है हम लोगों के हिंदू समाज में एक महिने के बाद ठाया होती है और इस नरसंगहार में आज के दिन किनका ठाया है क्योंकि यह नरसंगहार हुए किसी एक लेकिन यहां ही मुटलब ऑग सथा और दो मूँ दूद मूहें बच्य की हत्या हुई है इसको नरसंगार की संग्या हम लोग के तरब से है अब सरकार क्या को सोचती है या प्रसाशन क्या सोचती करो проц cyst कि लोंगों की मैं दो दिन का आप लोंगों से समय लेता हुं और आज फैसे पता का 900 जााता है जो दो लोग का और यह लोग दहक पूरा पंचायत का यह सब्लों के सब्सक्राइब मैं यहां के प्रशाषन पॉर्पमज को मैं आपको 10 दिन के भीतर में यदि उस अपराधी को मैं आप कर थे हैं उस संद्रियंतिकारी को आप करते हैं क्योंकि ये जो घटना पूरे प्रिप्लान के द्वारा किया गया है उसको यदि आप उद्वेदन नहीं करते हैं तो मैं इस समाज के इस छेत्र के जंता को लेके जंजारपुड हो मधवनी हो आवसक्टा परीक तो मुखमंत्री सच्वाले तक्का में घ्राव करने के लिए सक्षम हूं करूंगा यह आप ल देख सकते हैं पीडित परिवार धर्ना देने की और साथ-साथ घ्राव करने की भी लगातार मांग कर रहा है कि अगर हमें नियाए नहीं मिलता है तो निशित रूप से हम धरना देंगे घ्राव करेंगे इस तरह की वीडियों लगातार आपको दिखाते रहते और उमीद कर प्रशाशन जल्द से जल्द आरोपियों के पकड़ कर इस मामले का उत्भेधन करेगी और जल्द से जल्द मामले का सॉलुशन किया जाएगा इस तरह के वीडियो के साथ फिर मिलते है अन्ने वीडियो में तब तक आप लोग देखते रहे खबर आसपास जहीं जय भारत ज मिलते हैं